नमस्कार। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था सुपरफिशियल FUNGAL INFECTIONS के बारे में और वहां पर हम लोगों ने चर्चा किया था सरफेस माइकोसिस के बारे में। अब हम डिस्कस करने वाले हैं क्यूटेनियस फंगल इन्फेक्शन के बारे में। तो देखें, पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था सरफेस माइकोसिस, जिसमें हम लोगों ने मैलासीजिया के द्वारा होने वाले इन्फेक्शन, जिसमें तीन इन्फेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट थे, जिसमें पिट्रियासिस वर्सिकोलर, सेबोरिक डर्मेटाइटिस और एटॉपिक डर्मेटाइटिस फॉलिकुलाइटिस के मामलों की स्टडी किया था। पिछले लेक्चर को देखेंगे तो ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। और टीनिया नाइग्रा पिएड्रा, जिसमें ब्लैक पिएड्रा और व्हाइट पिएड्रा की कंडीशंस के बारे में हम लोगों ने स्टडी किया था। अब हम डिस्कस करने वाले हैं सुपरफिशियल फंगल इन्फेक्शन में क्यूटेनियस माइकोसिस के बारे में, जिसे डर्मेटोफाइटोसिस कहा जाता है। इसके कितने टाइप्स हैं इस पर भी बात करें। आमतौर पर जो क्यूटेनियस इन्वॉल्वमेंट वाले माइकोसिस हैं वो एपिडर्मिस और डर्मिस तक ही अपना इन्वॉल्वमेंट रखते हैं, तो उन्हीं के बारे में अभी हमें स्टडी करना है। हमें फोकस ये जो एपिडर्मिस के लेयर है और डर्मिस के लेयर है उसी के लेवल पर बात करनी और समझना है tinea capitis, tinea barbae, tinea corporis, candida, intertrigo और टीनिया पिडिस, ओनाइकोमाइकोसिस, बाकी कुछ और भी फंगल इन्फेक्शन जो डर्मिस को इन्वॉल्व करेंगे उनके लेवल पर भी बात करनी होगी। इन सभी में हम डिस्कस करेंगे ट्राइकोफाइटॉन, माइक्रोस्पोरम और एपिडर्मोफाइटॉन के लेवल पर। तो हमने शुरुआती दौर में ही डिस्कस कर लिया था, जब हम माइक्रोस्पोरम की बात करेंगे तो एम वाला एन के साथ नहीं जाएगा, ये बात डिस्कस हो चुका है। यानी ये जो माइक्रोस्पोरम होगा वो स्किन के लेवल पर इन्फेक्शन कॉज करेगा और हेयर के लेवल पर फंगल इन्फेक्शन कॉज करेगा। आपको पता होना चाहिए जो हेयर होते हैं उनका इन्वॉल्वमेंट एपिडर्मिस के थोड़ा डेप्थ तक होता है। आप देखें यहाँ पर ओवरऑल इमेज, तो ये हेयर हैं, इस हेयर पर इन्वॉल्वमेंट की बात अगर करें तो ट्राइकोफाइटॉन हेयर को इन्वॉल्व करेगा, स्किन को इन्वॉल्व करेगा और नेल को इन्वॉल्व करेगा। ट्राई मींस ट्राई में। और आप देखें जो सरफेस पर हमारे लेयर हैं, अपेंडेजेस हैं, उसमें स्किन है, नेल है और हेयर है। तो ट्राइकोफाइटॉन में तीन चीजें इन्वॉल्व हो जाती हैं। माइक्रोस्पोरम में जब हम बात करेंगे तो वहां पर एम पर एन का इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ, नेल का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, जबकि हेयर और स्किन का इन्वॉल्वमेंट होगा। इसी तरीके से जब हम बात करेंगे एपिडर्मोफाइटॉन की तो वहां स्किन का इन्वॉल्वमेंट तो होगा, स्किन का इन्वॉल्वमेंट तीनों में होता है, लेकिन वहां पर हेयर का इन्वॉल्वमेंट नहीं। एपिडर्मोफाइटॉन स्किन पर और नेल दोनों को इन्वॉल्व करेगा। तो इस तरीके से हमें इसके तीन जेनरा के बारे में पढ़ने का मौका मिलता है। देखें आप यहाँ पर जो बताया गया, सिर्फ अभी मोटे तौर पर याद कर लें, अभी पूरी की पूरी स्टोरी आपके सामने आएगी तो आप समझ पाएंगे एपिडर्मिस और डर्मिस के लेयर के लेवल पर एपिडर्मोफाइटॉन, ट्राइकोफाइटॉन और माइक्रोस्पोरम, ये जो तीन जेनरा हम पढ़ने वाले हैं वो किस तरीके से एपिडर्मिस और डर्मिस के लेयर पर फंगल इन्फेक्शन कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अभी हमने देखा था ये कॉर्निफाइड लेयर ऑफ स्किन को इन्वॉल्व कर रहे थे। डर्मेटोफाइट्स में मैंने आपको बताया तीन जेनरा, ट्राइकोफाइटॉन, माइक्रोस्पोरम और एपिडर्मोफाइटॉन। इन्हें आमतौर पर रिंग वर्म या टीनिया कहा जाता है। इसमें कैंडिडा एल्बिकन्स का इन्फेक्शन भी हम लोगों ने क्यूटेनियस माइकोसिस के मामलों में यहाँ पर देखा है। तो कैंडिडा के भी कुछ स्पीशीज यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं और ये क्यूटेनियस माइकोसिस के मामले हैं। डर्मेटोफाइटोसिस, ये डर्मेटोफाइट्स के थ्री जनरा के द्वारा होने वाले फंगल इन्फेक्शन है। जैसा कि मैंने आपको बताया, रिंग वर्म या टीनिया इन्हें कहा जाता है, नीट में पूछा गया एक क्वेश्चन रहा है। और ये केराटिनाइज लेयर ऑफ स्किन पर ग्रो करते हैं। केराटिन जहां भी पाया जाएगा, जैसे हमारे स्किन में, हेयर में, नेल में ये पाया जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ, क्या ये सुपरफिशियल लेयर ऑफ एपिडर्मिस को इन्वॉल्व करेगा? स्ट्रेटम कॉर्नियम को तो इन्वॉल्व कर सकता है, थोड़ा और नीचे आएगा, एपिडर्मिस और डर्मिस के लेवल तक भी इसका इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलेगा। जबकि स्ट्रेटम कॉर्नियम एक्सक्लूसिवली इन्वॉल्व हुआ था सुपरफिशियल फंगल इन्फेक्शन के पहले टाइप में, जिसमें हम सरफेस इन्फेक्शन की बात कर रहे थे, जिसमें हम पिटेरियासिस वर्सिकॉलर की बात किए थे, टीनिया नाइग्रा की बात किए थे, जिसमें हम पिएड्रा की बात किए थे। पिछले लेक्चर में जो डिस्कशन हुआ था वो एक्सक्लूसिवली डेड लेयर को इन्वॉल्व करता है, इसीलिए वहां पर इन्फ्लेमेशन नहीं होता है। जबकि यहां पर जब हम डर्मेटोफाइट्स के इन्फेक्शन की बात करेंगे तो यहां पर इन्फ्लेमेशन की प्रेजेंस देखने को मिलती है। तो क्लासिफिकेशन जो डर्मेटोफाइट्स की मार्फोलॉजी के बेसिस पर देखी गई है, उसके आधार पर इसके जो थ्री जनरा बनाए गए उसमें ट्राइकोफाइटॉन तीनों को इन्वॉल्व करेगा। मैंने आपको कहा स्किन, हेयर और नेल, याद रखें एम्स में इमेज बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते रहे। इसमें माइक्रोकोनिडिया, माइक्रोकोनिडिया और मैक्रोकोनिडिया दोनों की प्रेजेंस देखने को मिलेगी। आप देखें यहां पर मैक्रो, जिसको बड़ा सा आप देख रहे हैं मैक्रोकोनिडिया, ये थोड़ी संख्या में होते हैं, वेरी फ्यू। आप देख सकते हैं इस इमेज में ही थोड़े से होते हैं और माइक्रोकोनिडिया अबंडेंट होते हैं। ये टीयर ड्रॉप के जैसे क्लस्टर में पाए जाते हैं। आप इस इमेज में देख सकते हैं माइक्रोकोनिडिया की प्रेजेंस। इसके अगेंस्ट जब हमने शुरुआत में ही बात किया था मार्फोलॉजी में, तो फिर माइक्रोस्पोरम जो एम एन को इन्वॉल्व नहीं करेगा, नेल को इन्वॉल्व नहीं करेगा, एम एन को इन्वॉल्व नहीं करेगा, केवल हेयर और स्किन को इन्वॉल्व करेगा। स्किन पर तीनों जनरा इन्वॉल्व करती है। अंतर बस ये है कि ये नेल को इन्वॉल्व नहीं करता, हेयर को इन्वॉल्व करता है। और यहां पर मैक्रोकोनिडिया पाई जाएगी। मैक्रो, माइक्रो में मैक्रोकोनिडिया याद रहेगा, माइक्रो में मैक्रोकोनिडिया। आप देखें यहां पर स्पिंडल शेप मैक्रोकोनिडिया की प्रेजेंस जो मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर होती है इस तरीके से। जबकि माइक्रोकोनिडिया अगर कहा जाए तो माइक्रोस्पोरम में माइक्रोकोनिडिया रेयर होती है। इसके अगेंस्ट जब हम अगले लेवल पर चलेंगे तो एपिडर्मोफाइटॉन जो स्किन और नेल को इन्वॉल्व करता है, इसमें हम माइक्रोकोनिडिया देखते ही नहीं है। तो माइक्रोकोनिडिया कहने का मतलब ही आप समझ सकते हैं छोटे छोटे साइज के होते हैं, तो वो छोटे साइज वाले ट्राइकोफाइटॉन में तो खूब मिलते हैं, वहां मैक्रो कम होता है। जबकि माइक्रोस्पोरम में मैक्रो वाला ही होता है, माइक्रो नहीं होता है। और एपिडर्मोफाइटॉन में तो ये पूरी तरह अब्सेंट होता है माइक्रोकोनिडिया, याद रहेगा। तो यहाँ ये क्लब शेप के, जबकि ये स्पिंडल शेप के देखने को मिल रहे हैं, ये स्किन और नेल के इन्फेक्शन को इन्वॉल्व करेगा। इस इमेज में देखा जा सकता है जब ये फंगस ग्रो कराए जाते हैं तो कल्चर मीडिया पर इसका अपीयरेंस और माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के दौरान आप देख सकते हैं ये है माइक्रोकोनिडिया बहुत बड़ी संख्या में आपको नजर आ रहा है, जबकि ये जो मैक्रोकोनिडिया है वो थोड़ी संख्या में कंपैरेटिवली आप देखें कम है। और ये जो माइक्रोकोनिडिया है ये टीयर ड्रॉप शेप के क्लस्टर में पाए जा रहे हैं। क्या आपको ये अपीयर हो पा रहे हैं? तो टीयर ड्रॉप के जैसा माइक्रोकोनिडिया और मैक्रोकोनिडिया कम संख्या में आपको यहां पर देखने को मिल रहा है। इसके अगेंस्ट यहां पर मैक्रोकोनिडिया की प्रेजेंस आप ज्यादा देखने को पा रहे हैं, बाकी सारी चीजें उतनी विजुअल नहीं है। तो ये अबंडेंट मैक्रोकोनिडिया को दिखाया गया फोटो माइक्रोस्पोरम के मामलों को इन्वॉल्व करते हुए है। तो माइक्रोस्पोरम में अबंडेंट स्पिंडल के शेप के, ये स्पिंडल के शेप के मैक्रोकोनिडिया जो कि मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर है, इसकी प्रेजेंस को आप देख पा रहे हैं। ये थर्ड लेवल पर हम एपिडर्मोफाइटॉन को देख रहे हैं जो क्लब के शेप का है। आप देखें ये क्लब के शेप का, इसके पहले हम जो शेप देख रहे थे वो स्पिंडल शेप था, ये क्लब के शेप का एपिडर्मोफाइटॉन जो माइक्रोकोनिडिया यहाँ पर कहीं भी नजर नहीं आ रही है। तो इस तरीके से एपिडर्मोफाइटॉन का अगर हमें इमेज दिखाया जाए तो डर्मेटोफाइट्स की मॉर्फोलॉजी की बेसिस पर इन तीनों जेनरा के लेवल पर हम इसे क्लासिफाई कर सकते हैं। तो एपिडर्मोफाइटॉन में हमने क्या देखा? क्लब शेप्ड, लेकिन माइक्रोकोनिडिया नहीं देखा। माइक्रोस्पोरम में हम लोगों ने स्पिंडल शेप मैक्रोकोनिडिया तो देखा, लेकिन माइक्रोकोनिडिया रेयर था। जबकि ट्राइकोफाइटॉन के लेवल पर हमने देखा माइक्रोकोनिडिया ज्यादा थे, मैक्रोकोनिडिया कम था, और वो भी पेंसिल शेप का, सिलेंड्रिकल शेप का ये स्ट्रक्चर ट्राइकोफाइटॉन में। तो आप समझ सकते हैं माइक्रोकोनिडिया खूब यहां पर, थोड़ा सा यहां पर, और बिल्कुल भी नहीं यहां पर। अब आप सोच रहे होंगे इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? इसकी आवश्यकता इसलिए है क्योंकि जो बात हमने डिस्कस किया है इसके आधार पर माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन की बेसिस पर डर्मा में कुछ क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते रहे हैं। एम्स का क्वेश्चन देखते हैं। A patient made a self diagnosis of athlete's foot. उसने खुद ही टीवी का एड देखा, उसे लग गया कि उसे यही बीमारी है। एथलीट्स फुट के बारे में उसने सोचा, टीनिया पेडिस के बारे में उसने सोचा और उसने टेलीविजन में दिखाए गए एडवर्टाइजमेंट को यूज करना शुरू कर दिया। हालांकि उसकी कंडीशन इंप्रूव होती है लेकिन वो क्लियर नहीं होती, और जब पेशेंट परेशान होते हैं तो फिर वो डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाते हैं। स्किन की स्क्रैपिंग ली जाती है और वो लैब में भेजी जाती है, फंगस के कल्चर कराए जाते हैं और फंगस का कल्चर जब कराया गया तो उसमें स्लोली ग्रोइंग कॉलोनी जो कुछ स्मॉल माइक्रोकोनिडिया दर्शा रही थी। तो माइक्रोकोनिडिया की प्रेजेंस हमने कहां कहां देखा था? हमने देखा एपिडर्मोफाइटॉन में तो हो ही नहीं सकता है। अब बच गया हमारे पास माइक्रोस्पोरम और ट्राइकोफाइटॉन के मामलों में। तो यहां पर जो क्वेश्चन कह रहे हैं, स्किन की स्क्रैपिंग ली गई है, कुछ संख्या में स्मॉल माइक्रोकोनिडिया है, ऐसे मामले को हम किस डर्मेटोफाइट्स के जनरा में रख सकते हैं? तो एक्चुअल में चूंकि यहाँ पर ज़्यादा सेफर साइड में, वैसे तो यहाँ अगर एपिडर्मोफाइटॉन हम कहें तो वो तो हो ही नहीं सकता है, और माइक्रोस्पोरम कहें तो वो डाउटफुल हो सकता है क्योंकि वहां पर कह रहे हैं, लेकिन माइक्रोकोनिडिया माइक्रोस्पोरम में भी रेयर होता है। तो माइक्रोकोनिडिया ट्राइकोफाइटॉन में थोड़ा और इसमें इंफॉर्मेशन होता तो अच्छे से कह सकते थे। हालांकि ये हमारे पास कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला पॉइंट है क्योंकि फ्यू स्मॉल अगर कह रहे हैं तो माइक्रोस्पोरम ज़्यादा बेहतर हो सकता है। थोड़ा और क्लियर कहा जाता कि यहाँ पर टीयर शेप के अबंडेंट की अगर बात होती तो फिर ट्राइकोफाइटॉन, और यहाँ पर फ्यू स्मॉल कह रहे हैं तो माइक्रोस्पोरम की ओर ये आंसर ज़्यादा सपोर्टिव लगता है। हालांकि दोनों में डाउटफुल है क्योंकि कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन और होती तो इस तरीके के क्वेश्चन को सही करना ज़्यादा पॉसिबल था। तो 50-50 मामला है, चाहे ट्राइकोफाइटॉन या फिर यहाँ माइक्रोस्पोरम की बात है, तो फ्यू कह रहे हैं ना तो इसके कारण उधर की ओर ज़्यादा आ जाता। अगर ये कहते हैं अबंडेंट टीयर शेप की बात करते हैं तो ट्राइकोफाइटॉन की ओर ये बात ज़्यादा सही होती है। अब देखते हैं आगे की ओर, ये जो डर्मेटोफाइट्स हैं ये मीन्स कॉर्नियम के लेयर या उसके आसपास के लेयर को ज़्यादा इसलिए अफेक्ट करते हैं क्योंकि ये केराटिनोफिलिक फंगस हैं। इसमें जब हम देखेंगे तो एनुलर लीजन होगा, रिंग शेप के लीजन होंगे जिसमें पेरिफेरल स्केलिंग और ये चारों ओर फैलते हुए जाएंगे, इसमें सेंट्रल क्लियरिंग देखने को मिलेगा। जबकि सेंट्रल क्रस्टिंग होता तो लिशमैनियासिस और सेंट्रल स्कैरिंग होता lupus vulgaris, tubercular cutaneous TB के मामले में सेंट्रल स्कैरिंग की कंडीशंस होती। तो एम्स में जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए, टीनिया के इन्फेक्शन, रिंग वर्म के इन्फेक्शन से कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए बोला जाता है, लेकिन वहां पर एनुलर लीजन तो कहा जाएगा लेकिन सेंट्रल स्कैरिंग की बात कही जाएगी। ये जो ल्यूपस वल्गैरिस है ये क्यूटेनियस फॉर्म ऑफ ट्यूबरक्लोसिस का मामला होता है और यहाँ पर ल्यूपस वल्गैरिस का इमेज दर्शाया गया है। देखें एनुलर लीजन है लेकिन सेंट्रल स्कैरिंग जैसे मामले देखने को मिलते हैं। ल्यूपस वल्गैरिस क्यूटेनियस ट्यूबरक्लोसिस के मामले हैं, जबकि लिशमैनियासिस में यहाँ पर क्रस्टिंग होगा और जो रिंग वर्म के मामले होते हैं उसमें एरिथमेटस तो होगा, पेरिफेरल स्केलिंग होगी, लेकिन सेंटर में क्लियरिंग हमें देखने को मिलेगा। आपने देखा भी होगा टीनिया के मामलों को। अब बढ़ते हैं कौन सा ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होगा उसके लेवल पर कैसे हम क्वेश्चन को पहचानेंगे। तो सभी तरीके के टीनिया में most common organism Trichophyton rubrum हम कह सकते हैं। बात समझें, जब हमारे सामने दिया जाएगा तो हम ऑप्शन केवल एक ही देखेंगे। टीनिया का इन्वॉल्वमेंट है और ऑर्गेनिज्म देखने की बात कर रहे हैं तो ट्राइकोफाइटॉन सबसे कॉमन भी होता है, इसलिए ज्यादा मुश्किल नहीं है। वहां पर ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम के ऑप्शन को हम देखते हैं और अधिकतर मामलों में हम सेफर साइड में होते हैं। लेकिन अगर नेल का इन्वॉल्वमेंट है तो अगर मान लीजिए ट्राइकोफाइटॉन नहीं दिया गया है, नेल का इन्वॉल्वमेंट है तो वहां माइक्रोस्पोरम को नहीं लिखना है। ऐसे ही अगर हेयर का इन्वॉल्वमेंट है तो वहां पर एपिडर्मोफाइटॉन का नाम नहीं लिखना है। एपिडर्मोफाइटॉन कहां पर स्किन और नेल को इन्वॉल्व करता है, ये बात हम लोगों ने डिस्कस किया है। तो वैसे तो वाइड स्पेक्ट्रम में अगर बात करेंगे तो ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम के ऑप्शन को हम देखेंगे। टीनिया कैपिटिस के मामलों में थोड़ा सा बचना होता है क्योंकि अलग-अलग जगहों पर ट्राइकोफाइटॉन के अलग-अलग स्पीशीज इसको इन्वॉल्व करते हैं। जैसे टीनिया कैपिटिस का मामला इंडिया में है तो टीनिया कैपिटिस के मामलों में इंडिया में ट्राइकोफाइटॉन वायोलेसियम का ऑप्शन लेना होता है। नीट और एम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए हमें टीनिया कैपिटिस के मामलों में ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम नहीं लिखना, बाकी सारे में आप लिख सकते हैं, बाकी सभी में लिखा जा सकता है। लेकिन टीनिया कैपिटिस का मामला है तो इंडिया में ट्राइकोफाइटॉन वायोलेसियम। यूएस में यूके के लेवल पर अगर पूछा जा रहा है तो वहां पर ट्राइकोफाइटॉन ट्रांसयूरेंस होता है। यूरोप के कंट्रीज में माइक्रोस्पोरम के कुछ स्पीशीज इन्वॉल्व होते हैं, तो मोस्ट कॉमन टीनिया अगर कह रहे हैं, ऑर्गेनिज्म की बात नहीं कर रहे हैं, डिजीज की बात अब हम कह रहे हैं, तो मोस्ट कॉमन टीनिया इंडिया में कौन सा होता है? टीनिया कार्पोरिस। और मोस्ट कॉमन टीनिया वर्ल्ड में कौन सा होता है? टीनिया पीडिस होता है। तो कार्पोरिस आप समझ सकते हैं ना, वो, आ, कार्पोरिस और पीडिस। तो इसका जो क्लिनिकल इन्फेक्शन जिसके आधार पे नाम रखा जा रहा है और पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म कौन सा होगा उसके लेवल पर देखते हैं। तो क्लिनिकल इन्फेक्शन किस रीजन को इन्वॉल्व करेगा? बारबी है तो बार्बर्स इच जिसमें कहते हैं इचिंग होगा, क्योंकि ये जो क्यूटेनियस इन्वॉल्वमेंट वाले फंगल इन्फेक्शन होते हैं, डर्मेटोफाइट्स के जो मामले होते हैं उसमें इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होता है, इसलिए इचिंग होती है। तो यहाँ पर टीनिया बार्बी इमेज देख करके पूछा गया है एम्स में। फेस और नेक को इन्वॉल्व करेगा, वहां पर टीनिया रुब्रम आप आराम से कह सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। टीनिया कार्पोरिस जैसा कि मैंने कहा इंडिया में बॉडी में और खासतौर पर नॉन हेयरी स्मूथ स्किन पर हाइजीन न मेंटेन करने की वजह से ये रिंग वर्म के इन्फेक्शन कार्पोरिस जो हमारे समझ सकते हैं ना बगलों में जिसको कहते हैं, वहां पर इसके इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। टीनिया रुब्रम ही इन्वॉल्व करेगा। टीनिया कैपिटिस के मामले हैं तो स्कैल्प का इन्वॉल्वमेंट, और टीनिया कैपिटिस के मामलों में हम स्कैल्प के इन्वॉल्वमेंट को देखने की प्रॉब्लम हमको यहाँ पर मिलेगी, जिसमें हम फेवस और कैरियन के कंडीशन पढ़ेंगे। तो इसमें इन्फ्लेमेटरी जो कंडीशन होती है वो कैरियन और ये के है, कैरियन और फेवस के रूप में ये रिप्रेजेंट की जाएगी। स्कैल्प को इन्वॉल्व करता है, स्कैल्प के हेयर इन्वॉल्व होंगे तो एक्टोथ्रिक्स एंडोथ्रिक्स के रूप में होगा। नाम इसका पैटर्न हमें पता होना चाहिए। टीनिया कैपिटिस के मामलों में अगर इन्फ्लेमेशन के साथ है, जहां स्कैरिंग हो जाएगा, चूंकि इन्फ्लेमेशन है, इन्फ्लेमेशन अगर होगा तो आप समझ सकते हैं वहां पर स्कार बन जाएगा, जब हील होगा तो स्कार बनेगा, तो वो फेवस और कैरियन के रूप में रिप्रेजेंट करता है। आगे हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। जबकि इसका जो नॉन इन्फ्लेमेटरी टाइप होता है वो नॉन इन्फ्लेमेटरी टाइप वो ग्रे डॉट और ब्लैक डॉट के रूप में नजर आता है। तो अगर हेयर के सिर्फ साइड पर इन्वॉल्व करेगा, टीनिया कैपिटिस के दो पैटर्न है, वास्ट इन्वॉल्वमेंट है तो इन्फ्लेमेटरी इन्वॉल्वमेंट के साथ फेवस और कैरियन, और केवल हेयर के लेवल पर नॉन इन्फ्लेमेटरी इन्वॉल्वमेंट कर रहा है तो एक्टोथ्रिक्स या एंडोथ्रिक्स का ब्लैक डॉट और ग्रे डॉट के मामले हमें देखने को मिलेंगे। इसके लिए जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होता है किस जेनरा का होगा, ट्राइकोफाइटॉन, जैसा कि आप सोच सकते हैं, लेकिन इंडिया में अगर कह रहे हैं तो ट्राइकोफाइटॉन वायोलेसियम का ऑप्शन लेना होगा। यूरोपियन कंट्रीज में माइक्रोस्पोरम कैनिस का नाम लेना होगा और यूएस कंट्रीज में ट्राइकोफाइटॉन की अलग स्पीशीज ट्रांसयूरेंस का नाम लेना होगा। तो इसी वजह से इस टीनिया कैपिटिस में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो इस जेनरा का इन्वॉल्व करता है यही दो होते हैं, लेकिन इंडिया में ट्राइकोफाइटॉन का वायोलेसियम, यूएस यूके में ट्रांसयूरेंस और यूरोपियन कंट्रीज में माइक्रोस्पोरम का नाम हमें देना होता है। नेक्स्ट टीनिया क्रूरिस, जिसे जॉक इच कहते हैं, ग्रोइन और पेरिनियम के मामलों में। तो टीनिया पिडिस के मामलों में या टीनिया क्रूरिस के मामलों में तो यहाँ ग्रोइन और पेरिनियम के रीजन को इन्वॉल्व करेगा। Clinical presentation jock itch all India में पूछा गया क्वेश्चन है। कुछ भी पूछा जाए, मैंने आपसे कहा टीनिया में एक हिंट है हमारे पास, टीनिया रुब्रम का नाम लिख ही देना है। देखिए सारे में आप टीनिया रुब्रम लिखते जा रहे हैं, केवल टीनिया कैपिटिस में थोड़ा बच रहे थे, बाकी सब में हम लिख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखें स्किन का इन्वॉल्वमेंट है तो एपिडर्मोफाइटॉन भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं हम एपिडर्मोफाइटॉन फ्लोकोसम, एपिडर्मोफाइटॉन फ्लोकोसम, तो ये लिखा जा सकता है। टीनिया क्रूरिस के मामलों में ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम, टीनिया पिडिस के मामलों में फुट को, फुट के इंटर डिजिटल स्पेशल्स में, अगर फुट में देखा होगा बरसात के दिनों में फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं, ईचिंग खूब सारे होते हैं, और इंटर डिजिटल स्पेशेस में हमें यहाँ पर खासतौर पर फोर्थ इंटर डिजिटल स्पेसेस में बहुत सारे ईचिंग के साथ फंगल इन्फेक्शन होता है, जो टीनिया रुब्रम की वजह से या एपिडर्मोफाइटॉन फ्लॉकोसम की वजह से होता है। टीनिया अंगुअम जो नेल को इन्वॉल्व करता है, वहां पर आप टीनिया रुब्रम को तो याद कर ही सकते हैं, लेकिन यहाँ माइक्रोस्पोरम से रिलेटेड कोई नाम नहीं याद करना, क्योंकि एम एन के साथ कभी भी एसोसिएटेड नहीं होता है। डर्मेटोफाइट्स के लेवल पर ड्रग ऑफ चॉइस क्या होते हैं, तो हमने आपको बताया था यहाँ पर डर्मेटोफाइट्स में टर्बिनाफिन बहुत अच्छा ड्रग है, वो इसलिए है क्योंकि बैक्टीरियासाइडल इफेक्ट्स होते हैं। हमने फार्मा से रिलेटेड इंट्रोडक्टरी टॉपिक में ही डिस्कस कर लिया था, पिछले लेक्चर में ये बात हो चुकी है। टर्बिनाफिन ओरल रूट से देने पर क्या होता है, वो ओरली देते हैं, सिस्टम के थ्रू फैलता है, लेकिन जाकर के केराटिन में डिपॉजिट हो जाता है, इसके कारण वहां जो फंगस हो गए उन्हें मारेगा। दूसरा ग्रेसियोफल्विन यही काम करता है, ओरल हम देते हैं, सिस्टमिक रूट से डिस्ट्रीब्यूट होते हुए वो केराटिन के साइट्स पर जाकर के डिपॉजिट होगा और वहां पर फंगस की किलिंग करेगा। लेकिन दोनों में बेहतर ड्रग की बात कही जाए, ग्रेसियोफल्विन हो टर्बिनाफिन हो, तो हम टर्बिनाफिन को प्रीफर करते हैं। तो देखिए यहाँ पर टर्बिनाफिन ड्रग ऑफ चॉइस है हर तरीके के टीनिया के लिए। अब टीनिया कैपिटिस का मामला हो तो वहां ग्रेसियोफल्विन हम लिख सकते हैं। बाकी टॉपिकल रूट से देना हो तो कोट्रीमोक्साजोल या मिकोनाजोल प्रीफर किया जा सकता है। पीजीआई में पूछा गया question regarding athlete's foot, true is, तो एथलीट्स फुट के मामलों में फोर्थ वेब स्पेस मैंने अभी डिस्कशन के दौरान ही बताया था। आपने देखा भी होगा बरसात के दिनों में पैरों में एथलीट्स फुट जब होते हैं तो सीवियर इचिंग होता है, वो ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम के द्वारा होगा। बिल्कुल ठीक बात है भाई, वहां पर ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम, चूंकि टीनिया का कोई मामला हो, टीनिया कैपिटिस को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे मामलों में हम सेफर साइड में होते हैं, सीधे कह सकते हैं ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम का इन्फेक्शन, तो उस आधार पर ये बात सही साबित होती है। इसमें हाइपरहाइड्रोसिस प्रेजेंट होता, बिल्कुल ठीक बात है, और इस तरीके से सारे ही ऑप्शन सही हैं। एम्स में पूछा गया question most common is for tinea cruris, तो एडल्ट मेल्स में टीनिया क्रूरिस के मामले देखने को मिलते हैं। एम्स और जिपमर में इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं। twenty-four, twenty-two year old female presented with complain of severe itching and scaling in the groin for the past 1 month. अब आप समझ सकते हैं इचिंग भी कह रहे हैं, स्केलिंग भी है 1 मंथ से। सिंपल सी बात है, यहाँ पर टीनिया क्रूरिस की बात कही जा रही है और मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म, आपको कुछ भी नहीं पता, बस आपको टीनिया क्रूरिस पता है तो आपको ये भी पता है ये टीनिया के अधिकतर मामलों में टीनिया कैपिटिस छोड़ दिया जाए। टीनिया कैपिटिस में ड्रग भी थोड़ा डिफरेंट है और टीनिया कैपिटिस के मामलों में ऑर्गेनिज्म भी थोड़ा डिफरेंट है, याद रहेगा तो याद रखें, एक अपने दिमाग में बना लें। टीनिया कैपिटिस के मामलों में आमतौर पर डर्मेटोफाइट्स में हम टर्बिनाफिन देना पसंद करते हैं, लेकिन ओरल रूट से हम टर्बिनाफिन देना पसंद करते हैं। लेकिन टीनिया कैपिटिस का मामला हो तो ग्रेसियोफल्विन वहां ड्रग ऑफ चॉइस मान लिया जाता है, वरना ओरल रूट से टर्बिनाफिन ही ड्रग ऑफ चॉइस है। रट रहेंगे, रटे रहिए। इसी तरीके से टीनिया कैपिटिस के मामले को छोड़ दिया जाए तो आमतौर पर मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म टीनिया के इन्फेक्शन के लिए कौन सा होता है? ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम होता है। यहां पर टीनिया कैपिटिस के मामलों में इंडिया में जो मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म होता है वो टीनिया वायलेसियम होता है। तो इस तरीके से हमें पता चलता है। यहां पर देखें ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम मोस्ट कॉमन आप कह सकते हैं। अगर कैपिटिस नहीं है तो आप सीधे यही ऑप्शन देखिए, कैंडिडा ये सब कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, ये टीनिया क्रूरिस का मामला है, उसी आधार पर हमें कहना है। एक और नीट में पूछा गया question, the test likely to help in the diagnosis of itchy annular plaque on the face. तो आप समझ सकते हैं, स्क्रैप करिए, केओएच का माउंट लीजिए, ग्राम स्टेन केवल और केवल कैंडिडा का जहां मामला होगा वहीं पर मदद करेगा। वुड लैम्प भी हर जगह मदद नहीं कर पाते हैं। केओएच माउंट पर हम फंगस को आसानी से देख सकते हैं और ये फिलामेंटस फंगस होते हैं तो उनके बारे में आसानी से आइडिया लगाने में मदद करता है। अब बात करते हैं टीनिया कैपिटिस की, जिसे रिंग वर्म ऑफ स्कैल्प कहा जाता है, उस पर बात करेंगे। ये रिंग वर्म ऑफ स्कैल्प की कंडीशन है जिसमें क्लिनिकल प्रेजेंटेशन जब दिया जाता है तो कुछ हिंट भी होते हैं। चाइल्ड का प्रेजेंटेशन होगा, इजी प्लकेबिलिटी ऑफ हेयर होंगे, ब्रोकन हेयर की स्टोरी होगी और यहाँ पर ऑर्गेनिज्म कंडीशन वाइज बदलते रहेंगे। इंडिया में होगा तो इसका कारण अलग होगा, यूएस में होगा तो अलग होगा, यूरोपियन कंट्रीज के लिए इसका कारण अलग होते हैं। इसमें प्रेजेंटेशन कैसा मिलता है? ये FUNGAL INFECTION है जो स्कैल्प को इन्वॉल्व करता है और वहां पर प्लूरेटिक स्केलिंग एरियाज जो हेयर लॉस के साथ प्रेजेंट करती हैं, ऐसा देखा जा सकता है। इसे रिंग वर्म ऑफ स्कैल्प या टीनिया टॉन्स्यूरेंस भी कहा जाता है। इससे पहले हम लोगों ने सेबोरिक डर्मेटाइटिस पढ़ा था, लेकिन वहां पर आप देखेंगे सेबोरिक डर्मेटाइटिस में एलोपेशिया जैसी कंडीशन नहीं देखने को मिलेगी, जबकि यहां पर टीनिया कैपिटिस में हम एलोपेशिया जैसी कंडीशन देख सकते हैं। वहां पर स्किन के दूसरे एरियाज भी इन्वॉल्व करेंगे, जहां कहीं भी सीबम की प्रेजेंस पाई जाती है वहां वहां इन्वॉल्व इन्वॉल्वमेंट हम देखने को पाते हैं। तो मेलेसीजिया के द्वारा होने वाला ये इन्फेक्शन किसी भी एज ग्रुप को इन्वॉल्व कर सकता है। सोरियासिस के मामलों में हम देखते हैं हेयर ब्रोकन नहीं होगा और दूसरे साइड भी इन्वॉल्व होंगे। अगर स्कैल्प इन्वॉल्व हो रहा है तो एल्बो और नी के लेवल पर भी हम देखेंगे नेल के चेंजेस की स्टोरी भी हमारे सामने दी गई होगी। एलोपेसिया एरियाटा का अगर मामला होगा तो वो ऑटो इम्यूनिटी का कोई ना कोई कारण दिया गया होगा और उसमें स्केलिंग अब्सेंट होती है। यहाँ पर जो हम कह रहे हैं उसमें जो प्रेजेंटेशन बताई जाती है वो थ्री टू सेवन ईयर्स के आसपास, मीन्स चाइल्ड की प्रेजेंटेशन होगी। और यूएस में ये डेटा जो दिया गया है वो यूएस का अगर स्टोरी होगा तो उसमें ट्राइकोफाइटॉन ट्रांसयूरेंस इन्वॉल्व होता है। इंडिया में यही बात वायोलेसियम के साथ होगा। यूरोपियन कंट्री की हिस्ट्री हो गई तो माइक्रो माइक्रोस्पोरम कैनिस की वजह से होगा। इसकी जो प्रेजेंटेशन होती है टीनिया कैपिटिस, ये कई अलग अलग तरीके से प्रेजेंट कर सकता है। इसमें ड्राई स्केलिंग के साथ प्रेजेंट कर सकता है, ब्लैक डॉट के साथ प्रेजेंट कर सकता है और ये जब मामले होते हैं तो फिर प्रेजेंटेशन नॉन इन्फ्लेमेटरी होता है, जिसे हम ब्लैक डॉट ग्रे डॉट कहते हैं। तो इसके बारे में हम देखेंगे। ये नॉन इन्फ्लेमेटरी, जहां पर स्कारिंग नहीं होगा, स्कार की प्रेजेंस नहीं होगी, जबकि कैरियन और फेवस के जो मामले होते हैं उसमें स्कारिंग पाया जाता है। ये inflammatory pattern of tinea capitis होता है। कैरियन इवन बहुत ही ज्यादा इन्फ्लेमेशन के साथ नजर आएगा, जिसमें एब्सिस का फॉर्मेशन होता है। तो कैरियन आप समझ सकते हैं, कैरी ऑन बहुत ज्यादा होता है, बना रहता है इन्फ्लेमेशन, इसके कारण एब्सिस की प्रेजेंस के साथ मीन्स स्केल पर, हेड पर, स्कैल्प पर एब्सिस की प्रेजेंस हो जाती है, तो कैरी ऑन होता है। फेवस के मामलों में येलो क्रस्ट और मैटेड हेयर के साथ ये प्रेजेंट करते हैं। तो देखें, ये स्कैल्प के हेयर शाफ्ट के इन्वॉल्वमेंट की वजह से होने वाली समस्या है जो टीनिया कैपिटिस कहलाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ ट्राइकोफाइटॉन या माइक्रोस्पोरम, अगर यूरोपियन कंट्री की मामला होगा तो माइक्रोस्पोरम की स्पीशीज होंगी, जबकि इंडिया या यूएस का मामला होगा तो उसमें ट्राइकोफाइटॉन के मामले देखने को मिलते हैं। क्लिनिकल फीचर्स मैंने आपको बताया, चिल्ड्रन की हिस्ट्री होगी, एडल्ट्स में कम ही होते हैं, और इसमें पैची एलोपेसिया, जैसे अभी हमने आपको दिखाने का प्रयास किया था, दो पैटर्न हैं। दो पैटर्न में एक इन्फ्लेमेटरी है जो इन्फ्लेमेशन के साथ प्रेजेंट करता है, दो ही पैटर्न है। इन्फ्लेमेटरी में कैरियन और फेवस के मामले होते हैं, जबकि नॉन इन्फ्लेमेशन में ग्रे डॉट और ब्लैक डॉट के मामले होंगे। तो हिंट जो टीनिया कैपिटिस के मामलों में मिलता है वो चाइल्ड की प्रेजेंटेशन होगी, इजी प्लकेबिलिटी ऑफ हेयर होगा ब्रोकन हेयर के साथ। इसमें जो ऑर्गेनिज्म होते हैं कई बार अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीके से होते हैं। इंडिया में ट्राइकोफाइटॉन वायलेसियम के मामले में हमें पता होना चाहिए। अगर यूएस की हिस्ट्री है तो वहां ट्रांसयूरेंस का नाम होगा, माइक्रोस्पोरम, बाकी कुछ जगहों पर शॉनलेनाई का नाम भी कई बार एग्जाम्स में पूछ लिया गया है। खैर चलते हैं, क्लासिफिकेशन जो टीनिया कैपिटिस का होता है वो किस तरीके से समझा जा सकता है, उसमें दो अलग अलग तरीके से पैटर्न रखे गए हैं। एक समझने का तरीका जिसमें इन्फ्लेमेशन है या नहीं है उसके आधार पर हम बात करते हैं। दूसरा पैटर्न है एक्टोथ्रिक्स को इन्वॉल्व किया गया है एंडोथ्रिक्स को, तो उसके आधार पर हम देखें इनसाइड द हेयर शाफ्ट अगर फंगल स्पोर पाया जाएगा तो उसे एंडोथ्रिक्स कहा जाता है। दूसरा पैटर्न है जिसमें आउटसाइड द हेयर शाफ्ट इसकी प्रेजेंस होती है, यानी क्यूटिकल केवल इन्वॉल्व होता है। आप कल्पना कर सकते हैं ना हेयर के स्ट्रक्चर को देख करके, तो एक्टोथ्रिक्स के ये मामले होते हैं। इन्फ्लेमेटरी टाइप पैटर्न जो टीनिया कैपिटिस का होता है उसमें इन्फ्लेमेशन है, जाहिर सी बात है बॉडी का वायलेंट एक्शन होगा, वहां डैमेजिंग इफेक्ट्स भी होंगे, इसलिए जब हीलिंग होगा तो स्कार के साथ प्रेजेंस देखने को मिलेगा। तो देखें स्कारिंग एलोपेशिया के साथ ये मामले नजर आते हैं। कैरियन देखें तो ये एक साइड में कैरियन जिसमें हम देख सकते हैं इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स की वजह से बॉगी स्वेलिंग देखी जा सकती है, इसके भीतर पस की प्रेजेंस हो सकती है, पेनफुल होता है, इन्फ्लेमेटरी होता है। ये स्वेल इसलिए किया है क्योंकि इसके भीतर पस है, प्यूरुलेंट नॉड्यूल से बना हुआ है, इसमें पस discharge होगा तो फिर साइनसिस की प्रेजेंस देखने को मिल सकती है। जबकि दूसरे साइड में आप नॉन इन्फ्लेमेटरी ब्लैक डॉट की कंडीशन देख रहे हैं, ब्लैक डॉट जिसमें एंडोथ्रिक्स का इन्वॉल्वमेंट होता है, fungal spore inside the hair है, एंडोथ्रिक्स हैं, और ये इसी वजह से हेयर कमजोर हो जाती है और सरफेस के ऊपर जैसे वो बढ़ते हैं हेयर जो ही सरफेस के ऊपर बढ़ता है वो टूटने लगता है, इसके कारण ब्रोकन टिप्स जो होते हैं, हालांकि यहाँ इन्फ्लेमेशन है, इन्फ्लेमेशन के मामले नहीं होंगे, इनसाइड द एंडोथ्रिक्स का मामला होगा, inside the hair shaft fungus grow कर रहा है और जैसे जैसे फंगस ग्रो करता है उसके बाद चूंकि फंगस की कॉलोनी ग्रो कर रही है तो हेयर कमजोर हो जाता है तो टूटने लगता है, टूटने की वजह से छोटे छोटे बाल वो ब्लैक डॉट के रूप में नजर आते हैं। एलोपेसिया यहाँ स्केली होगा, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं तो एक नॉन इन्फ्लेमेटरी एक इन्फ्लेमेटरी कंडीशन। इसी तरीके से एक ग्रे डॉट भी नॉन इन्फ्लेमेटरी में होता है। तो अभी कैरियन को देखते हैं और कैरियन के साथ ही एक फेवस की कंडीशन होती है। फेवस की ये जो कंडीशन दर्शाई गई है, अब देखें यहाँ पर कोई बॉगी स्वेलिंग नहीं है, प्रॉपर इन्वॉल्वमेंट आपको देखने को मिल रहा है। ये क्रस्टी इन्वॉल्वमेंट है, क्रस्ट की presence in the hair follicles, ये क्रस्ट का इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल रहा है और इसकी वजह से एलोपेशिया बाद में होगा जो स्कारिंग के साथ प्रेजेंट करेगा। यहाँ पर concave yellow cup shaped crust बाद में निकलते हैं और इन्हें स्क्यूचुला कहा जाता है। इसमें देखें फंगस की कॉलोनी डेंस क्रस्ट के साथ प्रेजेंट कर रही है हेयर फॉलिकल में और कुछ दिनों बाद हेयर फॉलिकल मीन्स हेयर भी गिर जाएंगे, एलोपेशिया हो जाएगा। देखिए एलोपेशिया की प्रेजेंस धीरे धीरे बढ़ रही है और यहाँ पर scutula cup shaped yellow concave, ये स्क्यूचुला की प्रेजेंस आप जस्टिफाई कर सकते हैं। तो कैरियन जो कि बॉगी स्वेलिंग के साथ हमने देखा था स्कैल्प में, वो पेनफुल भी होता है, इन्फ्लेमेटरी होता है। स्वेलिंग जो हुई है उसके भीतर पस होगा, साइनसिस की प्रेजेंस। ये एम्स में पूछे गए सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। इसमें स्वेलिंग जहां पर है वहां से हेयर आसानी से निकल जाता है, पेनलेस प्लकेबल हेयर होते हैं। एम्स में इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। ऑसिपिटल रीजन में इतना वायलेंट एक्शन होगा तो पीछे ये ऑसिपिटल रीजन में हम लिम्फेडेनोपैथी भी देखेंगे, क्योंकि हेयर जब प्लक होगा तो आप समझ सकते हैं ना, इतना बड़ा स्वेलिंग है, पस के साथ है, तो ऑसिपिटल लिम्फेडेनोपैथी यहां पर पॉसिबल है। फेवस के मामलों में हम देखते हैं endothrix with air spaces inside the hair. ये इस तरीके की कंडीशन होती है जिसमें डेंस क्रस्ट हेयर फॉलिकल में देखने को मिला था, जो क्रस्ट जो था वो बाद में हटेगा तो एलोपेशिया करा देगा, हेयर भी वहां से अलग हो जाती है। ऐसे मामले में concave yellow cup shaped crust जो स्क्यूचुला कहलाता है वो स्कैल्प पर बन गया था। तो देखते हैं एम्स में क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया है। An 8 year old child presented with localised non scarring, यानी नॉन स्कैरिंग मतलब स्कार नहीं बना, यानी वहां पर इन्फ्लेमेशन नहीं है। ये non scarring alopecia over the scalp with itching and scales, ठीक बात है। देखते हैं ये जो मामला इसने बताया है नॉन इन्फ्लेमेटरी कंडीशन वाले टाइप में ये जाएगा। एलोपेसिया तो है, ईचिंग है, तो जाहिर सी बात है टीनिया का तो मामला होगा, क्योंकि ईचिंग भी है, स्केल के साथ है। अब देखना होगा हेयर के लेवल पर, स्कैल्प के लेवल पर किसको आप देखेंगे। तो लाइकन प्लानस हो नहीं सकता, बारबी हो नहीं सकता, एरियाटा हो नहीं सकता। वहां पर एलोपेसिया तो है लेकिन ईचिंग के साथ है, इसलिए एलोपेशिया एरियाटा नहीं कह सकते। बारबी हो नहीं सकता, कैपिटिस का मामला ये होगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं, एम्स में पूछा गया क्वेश्चन रहा, a 10 year old boy presented with painful boggy swelling. आप समझ सकते हैं ये किसकी बात कर रहे हैं, केरियन की बात कर रहे हैं। Scalp, multiple sinuses with purulent discharge, सारी स्टोरी किसकी ओर इशारा कर रही है, बॉगी स्वेलिंग स्कैल्प पर है। इजी प्लकेबल हेयर, आप समझ सकते हैं, enlarged lymph node in occipital region, सारे पॉइंट हमने डिस्कस कर रखा है।
और which of the following would be the most useful diagnosis, आप समझ सकते हैं यहाँ पर केओएच माउंट करेंगे, टीनिया कैपिटिस मिलेगा, इन्फ्लामेटरी टाइप ये कंडीशन कैरियन की ओर इशारा कर रही है। यहाँ पर biopsy and culture, bacterial culture, patch test कोई मतलब नहीं है। पैच टेस्ट कब करते हैं? जब हमें देखना हो एलर्जिक रिस्पॉन्स, तो एलर्जिक का कोई मामला है नहीं, बैक्टीरिया का मामला है नहीं, फंगस का मामला है, तो इसमें हम करेंगे क्या? केओएच माउंट करेंगे, टीनिया कैपिटिस का ये मामला है। फिर नॉन इन्फ्लेमेटरी टाइप की ओर चलते हैं। इसमें नॉन स्कैरिंग एलोपेशिया देखने को मिलेगा। ब्लैक डॉट जो इंडोथ्रिक्स के मामलों में मैंने आपको बताया भीतर से फंगस की कॉलोनी जो endothrix inside the hair shaft fungal spore पाया जाएगा जो हेयर को वीक कर देता है और इसके कारण सरफेस ऑफ स्कैल्प पर वो बाहर निकलती, वो जैसे बढ़ेगा वैसे वो ब्रेक हो जाता है, इसकी वजह से वो ब्लैक डॉट के रूप में नजर आते हैं। Black dot tinea is caused by Trichophyton, आप समझ सकते हैं यहां पर ट्राइकोफाइटॉन ही ऑप्शन होगा। टीनिया के अधिकतर मामलों में अगर स्पीशीज फोकस किया जाए तो उस पर भी हम बात कर चुके हैं, तो ये सीधे तौर पर टीनिया कैपिटिस के नॉन इन्फ्लेमेटरी टाइप के रूप में देखा जा सकता है। ग्रे डॉट की बात करें तो यहाँ पर एक्टोथ्रिक्स के इन्वॉल्वमेंट की वजह से grey coloured areas of alopecia with scales hence called grey patch, और hair three to four M M above the scalp surface यहाँ से ब्रेक होती है। ब्रेक दोनों ही मामलों में होगा। और tinea capitis endothrix is caused by, अब सवाल ये पूछा गया है तो आप समझ सकते हैं टीनिया कैपिटिस के सीधे तौर पर बात कर रहे हैं, पीजीआई का क्वेश्चन है, एपिडर्मोफाइटॉन को छोड़ दीजिए तो बाकी सारे हो सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए रुब्रम बाकी सारे मामलों में था, याद है आपको जो हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि कोई भी इन जनरल टीनिया आपसे कहा जाए तो ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम का ऑप्शन आप चूज कर लीजिएगा, लेकिन टीनिया कैपिटिस के मामलों में हमें ध्यान रखना है कौन कौन से स्पीशीज यहाँ पर होंगी उनको देखें तो एपिडर्मोफाइटॉन कभी भी हेयर को इन्वॉल्व नहीं कर सकता, आप जानते हैं, तो हेयर से रिलेटेड यहां पर कुछ भी नहीं हो सकता। अब बचा हमारे पास माइक्रोस्पोरम। माइक्रोस्पोरम नेल को इन्वॉल्व नहीं कर सकता, हेयर को इन्वॉल्व कर सकता है, तो इसलिए इसके बारे में कोई डाउट नहीं है। वायलेशियम के बारे में कोई डाउट नहीं है और ट्रांसयूरेंस के बारे में कोई डाउट, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं ट्रांसयूरेंस कहाँ के लोकेलिटी में होगा, वायलेशियम कहाँ के लोकेलिटी में होगा, आप समझ सकते हैं, हम डिस्कस कर चुके हैं। चलते हैं लैबोरेटरी डायग्नोसिस की ओर। तो स्पेसिमेन हमने लिया स्किन, हेयर या नेल से, के ओ एच का माउंट करने के बाद एग्जामिन जब करते हैं तो ब्रांचिंग हाइलाइन सेप्टेट हाइफी हमें मिलेंगे। वुड लैंप एग्जामिनेशन के दौरान ये माइक्रोस्पोरम कैनिस के मामले में पॉजिटिव रिस्पांस दिखाएगा कुछ ट्राइकोफाइटॉन स्पीशीज के लिए, लेकिन यहाँ पर 100% विजुअलाइजेशन नहीं हो पाता है। कल्चर कर सकते हैं एसडीए पर, इसके साथ कुछ और चीजें ऐड की जाएंगी ताकि अनवांटेड बैक्टीरिया की ग्रोथ ना हो सके या अनवांटेड फंगस की ग्रोथ ना हो सके। ट्रीटमेंट की बात आती है तो ट्रीटमेंट अगर बहुत स्पेसिफिक ना कहा जाए तो फिर हम ग्रेसियोफल्विन यहां पर देते हैं। ग्रेसियोफल्विन यहां पर ड्रग ऑफ चॉइस है, लेकिन कुछ स्पेसिफिक कंडीशन में टर्बिनोफाइट्स को, टर्बिनाफिन को हमें ऑप्शन के रूप में लेना हो। टर्बिनाफिन कब हम ऑप्शन में लेते हैं देखेंगे। माइक्रोस्पोरम स्पीशीज हो जिसमें माइक्रोस्पोरम स्पीशीज अगर स्पीशीज वाइज कहा जाए तो ग्रेसियोफल्विन ओवरऑल भी ग्रेसियोफल्विन ही होता है, लेकिन अगर ट्राइकोफाइटॉन के स्पीशीज की बात कह रहे हैं तो वहां पर oral terbinafine drug of choice हो सकता है। अगर स्पीशीज नहीं कहा गया है तो फिर हमें ग्रिसियोफल्विन को ही लेना है। बाकी टॉपिकली हम मिकोनाजोल, कोट्रीमोक्साजोल और इकोनाजोल दे सकते हैं। अब एक क्वेश्चन पूछा गया है, A 11-year-old boy is having tinea capitis, the most appropriate line of therapy. तो आप समझ सकते हैं वहां पर टीनिया कैपिटिस की बात कही गई, तो ओरल ग्रिसियोफल्विन देना है। टॉपिकल ग्रिसियोफल्विन ये तो बेवकूफ बनाने वाली बात है, इसका कोई रोल ही नहीं है और इस तरीके का कोई प्रिपरेशन होता भी नहीं है। सेलेनियम सल्फाइड शैम्पू, तो ये सपोर्टिव रोल रखता है, लेकिन अगर आप अप्रोप्रिएट लाइन ऑफ थेरेपी की बात करें तो यही देना होगा। शेविंग ऑफ हेयर कहां पर था, अभी हमने डिस्कस किया था कब, वो ट्राइकोमाइकोसिस एक्सिलरिस के मामलों में शेविंग ऑफ हेयर ऑप्शन हो सकता है, लेकिन यहां पर हमें ओरल ग्रिसियोफल्विन ही देना होगा। तो आपको पता ना कोराइनी बैक्टीरियम टेनुइस की वजह से होने वाला ट्राइकोमाइकोसिस एक्सिलरिस के मामलों में ये हमें करना चाहिए। फार्मा का एक फैक्ट है, which of the following is not an anti fungal. तो कैप्सोफंगिन आपको पता है पिछले लेक्चर में डिस्कस हो चुका है। साइक्लोपायरॉक्स इसके बारे में बात हो चुका है। क्लोफाजिमिन ये नहीं है, और अनडिसाइक्लेनिक साइलेनिक एसिड, तो ये भी ऑप्शन में हमें पता होना चाहिए। तो इस तरीके का एक फार्मा का क्वेश्चन। अब तक हम लोगों ने हेयर और स्किन के लेवल पर इन्वॉल्वमेंट देख लिया। अगर बात करनी हो नेल के इन्वॉल्वमेंट की, यानी ओनाइकोमाइकोसिस पर बात करनी हो, तो कौन से ड्रग्स दे सकते हैं उसको भी थोड़ा समझ लेते हैं। तो देखें ओनाइकोमाइकोसिस, इसमें कई तरीके के पैटर्न देखने को मिल सकते हैं। अलग-अलग लेवल पर हमें इसका पैटर्न देखने को मिलता है। प्रॉक्सिमल है, सुपरफिशियल है, डिस्टल है, किस तरीके का फंगल इन्वॉल्वमेंट है। हालांकि इस तरीके से कह पाना मुश्किल है, लेकिन हमें यहाँ पर स्क्रैपिंग लेने के बाद यह जस्टिफाई करना होगा केओएच माउंट पर। और केओएच माउंट जब हम बनाते हैं तो उस समय केओएच कितना लेते हैं, 10% केओएच लेते हैं। हालांकि कुछ में इससे ज़्यादा कंसंट्रेशन भी कई जगहों पर आपको मिलेगा। तो 10% केओएच माउंट बनाने पर हमें केराटिन डिसॉल्व हो जाएगी, फंगस की प्रेजेंस देखने को मिल जाएगी। जब हमारे पास कंफर्म हो जाएगा तो फिर हमें यहाँ पर टर्बिनाफिन ओरल रूट से देना चाहिए। और टर्बिनाफिन देने के पीछे मकसद यह है कि टीनिया, अ, अंगम की, अंगम की जो बात होती है या रिंगवर्म ऑफ नेल या ओनाइकोमाइकोसिस की, इसमें जो हमारे पास थेरेपी का ऑप्शन है वो 6 वीक से लेकर 12 वीक तक हो सकता है। अगर ये फिंगर के नेल का मामला है तो फिर 6 वीक तक हमें थेरेपी देनी होती है, और अगर ये टो नेल का मामला है तो फिर 12 वीक तक थेरेपी देनी होती है। इसमें एक ऑप्शन पल्स थेरेपी का भी होता है। कैसे हम देंगे उसको देख लेते हैं। ओनाइकोमाइकोसिस, टीनिया अंगम या फिर रिंगवर्म ऑफ नेल इसे कहा जाता है। ट्रीटमेंट के ऑप्शन में फिंगर नेल होगा तो मैंने आपको कहा 6 वीक के लिए, और टो नेल है तो 12 वीक के लिए टर्बिनाफिन देना होता है। इसमें twenty five, uh, two fifty M G per day 6 week तक देते रहते हैं और टर्बिनाफिन 12 वीक्स तक दे सकते हैं। हालांकि आपको पता होना चाहिए ये जो भी ड्रग्स हैं इनके बड़े ही साइड इफेक्ट्स होते हैं, हेपेटोटॉक्सिसिटी इनकी मेजर साइड इफेक्ट्स होते हैं, इसलिए हम पल्स थेरेपी का भी ऑप्शन देखते हैं। पल्स थेरेपी में क्या करते हैं, सिंगल हाई कंसंट्रेशन डोज दे करके फिर उसके बाद एक पॉज देते हैं। पॉज देने के पीछे मकसद क्या होता है, आपको पता है फंगस कुछ डॉर्मेंट स्टेट में होंगे, कुछ ग्रोइंग स्टेट में होंगे, तो जो ग्रो कर चुके हैं उनको तो हमने मार दिया पहले खुराक में ज्यादा डोज दे करके, फिर हमने कुछ दिनों का पॉज लिया, फिर उस दौर में जो ऑलरेडी डॉर्मेंट स्टेट में फंगस होंगे वो ग्रो कर चुके होंगे। फिर पल्स थेरेपी में पॉज फेज के बाद फिर हम हायर कंसंट्रेशन देते हैं ताकि जो भी ग्रो करके बड़े हो चुके फंगस होंगे वो भी मार दिए जाएं। तो इस तरीके से ओरल इट्राकोनाजोल हम देते हैं। अगर मामला फिंगर नेल का है तो 400 mg पर डे एक हफ्ते तक पहले देंगे, बात समझे, यानी 7 डेज तक हम 400 mg itraconazole देंगे। फिर 3 वीक तक स्टॉप रखेंगे, पूरे महीने में चार, चार हफ्ते होते हैं ना, तो शुरुआती एक हफ्ते तक ये देते हैं। उसके बाद 3 वीक तक हम नहीं देंगे। फिर हम हायर डोज 400 mg का एक और हफ्ते के लिए चलाएंगे। इस तरीके से टोटल हम 2 मंथ्स तक चलाएंगे। जबकि यहाँ पर टो नेल्स का अगर मामला होगा तो फिर 400 mg वाला जो पल्स डोज है वो 3 मंथ्स तक के लिए चलाना चाहिए। बात समझ में आया? तो या तो आप 6 वीक 12 वीक वाला पर डे खाते रहिए, या फिर एक तरीका ये हो सकता है हायर डोज में इट्राकोनाजोल लीजिए, एक हफ्ते तक खाइए, 3 वीक का पॉज लीजिए, फिर एक हफ्ते तक खाइए। मतलब इस तरीके से 2 महीने का पूरा कोर्स कवर हो जाएगा फिंगर नेल के लिए। और जब आप टो नेल की बात कर रहे हैं तो वहां पर हमें यही पल्स थेरेपी 3 मंथ तक लेनी पड़ सकती है। तो इस तरीके से इट्राकोनाजोल के लेवल पर टीनिया अंगम या ओनाइकोमाइकोसिस को हम ठीक करने का प्रयास करते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया है टीनिया अंगम अफेक्ट्स, तो आप जानते हैं नेल की जो प्लेट होती है, ये जो नेल की प्लेट है उसे अफेक्ट करता है। वो नेल फोल्ड को अफेक्ट नहीं करेगा या फिर इंटर डिजिटल अफेक्ट्स, अ, स्पेसेस को अफेक्ट नहीं करेगा या जॉइंट्स को वो अफेक्ट नहीं करता है। तो यहाँ पर, अ, जब हम बात कर रहे हैं तो नेल प्लेट पर टीनिया अंगम का अफेक्शन देखने को मिलता है, जबकि ये जो नेल फोल्ड्स होते हैं यहाँ पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। फंगल इन्फेक्शन इस नेल प्लेट के रीजन पर होगा। लेटरली जो पैरोनाइकियम होता है, पैरोनाइकिया ये जिसे हम कहते हैं, यहाँ पर फंगल इन्फेक्शन होने का चांस होता है, जबकि आप सोरियासिस के मामले में यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट हम देखते हैं। तो काफी हद तक हम समझ सकते हैं कहाँ पर किसका इन्वॉल्वमेंट होता है। और टीनिया अंगम किसे अफेक्ट करता है? नेल प्लेट को, नेल फोल्ड्स को नहीं, वहां पर बैक्टीरियल इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। टीनिया अंगम जो ओनाइकोमाइकोसिस होता है, ये नेल प्लेट का इन्फेक्शन है, वहां इन्वेजन होता है किसके द्वारा? ट्राइकोफाइटॉन के द्वारा, जिसमें ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम, मैंने आपसे कहा ना कि हमारे पास सबसे बेहतर हथियार है ऑप्शन चूज करने का, कोई भी हो इसको देखिए आप ऑप्शन लगा दीजिए। नेल फोल्ड का इन्वॉल्वमेंट ये क्लासिकल होता है कैंडिडल इन्फेक्शन के मामलों में। नेल फोल्ड पैरोनाइकिया वाले जो मामले हैं वहां पर कैंडिडा का इन्फेक्शन हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी नेल फोल्ड के हिस्से हो सकता है। नेल फोल्ड आपने देखा, ये साइड में पैरोनाइकिया की कंडीशन जो वहां पर यहाँ बैक्टीरियल या फिर कैंडिडा का इन्फेक्शन, जबकि यहाँ पर ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम का इन्फेक्शन। अब सवाल पूछा गया टीनिया अंगम के कंडीशन में क्या क्या दे सकते हैं? इट्राकोनाजोल बिल्कुल दीजिए, ये फर्स्ट लाइन ड्रग है। फिर टर्बिनाफिन बिल्कुल दीजिए, ये भी फर्स्ट लाइन ड्रग है। क्या साइक्लोपायरॉक्स ओलामीन दिया जा सकता है? बिल्कुल दिया जा सकता है, ये टॉपिकल प्रिपरेशन है जो कि नेल पेंट के रूप में दिया जा सकता है ताकि ये नेल प्लेट पर फंगस की कॉलोनी को हम ग्रो करने से रोक सकें। लेकिन फर्स्ट लाइन बात कहें तो केराटिन के लेवल पर जा करके केराटिनोफिलिक ओरल ड्रग्स हम देते हैं, जिसमें आ, हमारे पास टर्बिनाफिन का अच्छा ऑप्शन है। हालांकि पल्स थेरेपी दे रहे हैं तो वहां पर इट्राकोनाजोल हाई डोज में वन वीक के लिए, थ्री वीक का पॉज, फिर वन वीक के लिए, फिर थ्री वीक का पॉज। ऐसे अगर फिंगर नेल्स का मामला है, टो के मामले हैं, तो यही काम थ्री वीक, थ्री मंथ्स के लिए, वन वीक थ्री वीक पॉज, इस तरीके का जो मामला है वो थ्री मंथ्स के ड्यूरेशन के लिए हम टो नेल के लिए करते हैं। अब एम्स में पूछा गया क्वेश्चन रहा है, a 60 year old male presents with discoloration, thickening and tunneling of two finger and one toenail. अच्छा ठीक बात है, तो यहाँ पर क्या हुआ है, डिस्कलरेशन है, थिकनिंग है, सीधे तौर पर ये इशारा करें फंगस के इन्फेक्शन की ओर। Which of the following will clinch the diagnosis earlier, तो आप समझ सकते हैं तुरंत आप वहां से स्क्रैप करिए, क्यूएच माउंट करिए, आपको मिल जाएगा ट्राइकोफाइटॉन की प्रेजेंस, आसानी से देखा जा सकता है। कई बार ये मामले वुड लैम्प पर छूट जाते हैं, केओएच माउंट पर आप डायरेक्ट देख सकते हैं। फिर सवाल ये एम्स में पूछा गया है, drug not use topically for dermatophytes. तो आपको पता है डर्मेटोफाइट्स में हम टॉपिकली जो प्रिपरेशन होता है वो ग्रेसियोफल्विन का नहीं लेते। ग्रेसियोफल्विन एक्चुअल में ओरल रूट से ही दिया जाता है। इकोनाजोल ये टॉपिकल डर्मेटोफाइट्स के लिए देते हैं। टर्बिनाफिन का टॉपिकल प्रिपरेशन अवेलेबल है और हमने पहले लेक्चर में जब डिस्कस किया था टर्बिनाफिन की, एजोल्स की, तो वहीं पर बात किया था एमरोलफिन आयनमेंट्स की, और इसका आयनमेंट ओनाइकोमाइकोसिस में दिया जाता है। तो हम जानते हैं ग्रेसियोफल्विन ये केवल ओरल प्रिपरेशन है और ये डर्मेटोफाइट्स के टीनिया कैप्टिस के मामले में ड्रग ऑफ चॉइस है। ये कैंडिडा या टीनिया वर्सिकोलर, मतलब उन मामलों में जहां टॉपिकल प्रिपरेशन की जरूरत होती है उनमें बिल्कुल भी इफेक्टिव नहीं होता। ये एम्स में पूछा गया क्वेश्चन रहा है। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे कुछ सबक्यूटेनियस फंगस के बारे में और उसके बाद हम और लेवल पर सिस्टमिक और अपॉर्चुनिस्टिक फंगस के इन्फेक्शंस के लेवल पर बात करेंगे।